अभिवादन स्विकार कीजिए ब्रजेश मिस्त्रा का और आप देखना शुरू कर चुके हैं दडिवेट बन भाईयों हादसों से हम लोग क्या सबक लेते हैं न सरकार और न समाच हम एक के बाद एक हादसों के बाद मुआपजा देकर या थोड़ा गम मना कर आगे बढ़ लेते हैं लेकिन हमारी सरकार और समाज और सिस्टम कभी भी उससे कोई सबक लेकर आगे के लिए कोई एक निर्देश बनाने की स्थिति में नहीं रहता है एक के बाद एक घटनाएं होती हैं और हम गम मनाते हैं फिर भूल जाते हैं अगली घटना की प्रतिच्छा होती है मैं बात कर रहा हूँ पिछले तीन बड़ी घटनाओं की दकिंपूर खीरी सड़क हाथ्षा बड़ी तादाद में लोगों की मौत लखनव सड़क हाथ्षा बड़ी तादाद में बच्चों और महिलाओं की मौत और उसके बाद कानपूर की घटना बच्चे बुजुर्ग बुढ़े इनकी मौत और कल रात भदोही का हुआ हाथसा दुरगा पूजा पंडाल में जल कर पांच लोगों की मौत और 62 लोगों का बुरी तरह से जुलसना क्या यह सही वक्त है कि हम एक सिस्टम डेवलप करें एक समवेदन सीलता का सिस्टम एक जिम्मेदारी का सिस्टम एक सब्वेसमाज का सिस्टम जो पारंपरी ध्हांचे पर चलता हो आज की परिचर्चा गंभीर है और हम इसी मुद्दे पर बात करने वाले हैं बैन भायों इं नहीं है वरना कोई कारण नहीं है कि एक के बाद एक बड़े हादसे होते हैं और हम लोग इन हादसों से कोई सबक लेना ही नहीं चाहते हम से मतलब सरकार समाज सिस्टम सब कोई हादसों की खबरों को भी बहुत तबज्जों मीडिया में नहीं मिलती है, थोड़ा बहुत चर्चा करने के बाद मामला आगे बढ़ा दिया जाता है, लेकिन एक हादसा सिर्फ हादसा नहीं है, किसी की मौत उसका पुरे परिवार को बिखेर देती है, पुरा परिवार पुराद में दुरघटनाओं की वज़े से सअबकों पर बेमौत मारे जा रहे हैं, ऐसी मौत जिसकी हम आप कल्पना नहीं कर सकते हैं, कारण सबक ना ट्रैफिक का कोई नियम है, ना कोई उसका सिस्टम है, ना कोई सवारियों का सिस्टम है, और ना सरकारों ने आज तक को अब इस लोग मारे गए मुवजा देकर इतिसरी तो यहां सिर्फ सरकार ही नहीं सिस्टम और समाज की भी responsibility कोई समझना नहीं चाहता है दुरघटनाओं को बड़े ही casual तरीके से लेने की हमारा एक सुभाव हो गया है हमारा मतलब भारतिय समाज का ना हम में समवेदन सीलता है ना जिम्मेदारी का हम पर मसले हैं और ना हम उस गंभीरता के साथ को एक सिस्टम develop करना चाहते हैं इतने लोग मर के किसी को फर्क नहीं पड़ता लेकिन उनको फर्क पड़ता है जिन्होंने अपनों को गवाया है वो जिन्दगी भर गम उनके साथ चलेगा तो क्या हम एक ऐसा समाज चाहते हैं जहां किसी के मौत पर किसी को फर्क नहीं पड़े किस तरह से लासे निकाली जा रहे हैं थी तलाब के भीतर हमारे पास क्या डिजास्टर मेनेजमेंट सिस्टम है कि कभी इस तरह के हाथ से हो जाएं तो कम से कम जिन्दा तो उन्हें कुछ नहीं सम्मान दे पाए मरने के बाद तो उन्हें सम्मान दे घसीट कर लासे निकाली जाए द्रश्ट विचलित करते हैं बेचैन करते हैं चाहल लखीमपुर खी जेलेंगे जीवन बर और कानपुर का हाथ सा बच्चे मारे गए चोटे चोटे बच्चे जिनका जीवन था अभी जिनको उत्तरप्रदेश की तरक्की में एक नया आयाम लिखना था इस समाज के लिए कुछ कंट्रिब्यूट करना था असा में मारे गए फर्क नहीं पड़ जहां मुआपजा ही सब कुछ है और ततकालिक तौर पर दिशा निर्देश जारी करके बाद खतम हम एक कंक्रीट सिस्टम कब डेवलप करेंगे आखिर कितनी मौतों के बाद हम सिस्टम समाज और सरकार एक स्ट्रीम लाइन करेगा चीजों को चाहे वो ट्राफिक का सिस्ट हो और चाहे इस तरह के पारंपरिक आयोजनों को अनुमति देने की प्रणा दी लेवाना कांड अभी कोई भूला नहीं तब तक आप देखिए यह घटना हो गए बदो ही कि जलके लोग मर गए तो मैटर क्या करता है यहां पर सिस्टम और सरकार की भूमी का क्या होनी चाहि आप देखें अस्पताल जाईए बेकदरी रोटवेज की बसों पर सफर करिए बेकदरी इंसान कितनी बेकदरी जिंदा में भी और मरने के बाद भी यह चीज बड़ा दुख देती है बहुत तकलीव देती है और हमें लगता है कि हमें एक जिम्मेदार समाज के रूप में अपनी भूमी काओं का निरवान करना चाहिए एक दूसरे की सुरख चाखा ध्यान रखना चाहिए सरकारों को भी समवेदन्सीलता दिखानी चाहिए नीमों का पालन कराना चाहिए और हमें एक सिस्टम डेवलप करके समाज को तरक्की के रास्ते पर आगे बढ़ाने की जर करकार मुआपजा दे कर या पुलिस वाले सारा कुछ केस को खतम करके अपनी अपनी इतिसरी कर लेंगे लेकिन गम उनके साथ चलता है पूरी जिन्दगी कि इसको कोई बांट नहीं सकता नहीं हम ना आप यह वही महसूस करता है जो इसको भुगत रहा है उत्तरप्रदेश के भीतर हम एक पारंपरिक सिस्टम तैयार करें अपना सिस्टम तैयार करें जहां इंसानों के लिए जवाब दे हीत हो चाहे वो हस्पिटल हो चाहे वो सारजनी के स्थल हो चाहे वो सडक हो सम्मान मिलना चाहिए लोगों की सुरक्षा होनी चाहिए और उनके लिए एक सिस्टम डेवलप किया जाना चाहिए उस सिस्टम को जिसको सरकार भी माने और समाज भी माने हमें उस सिस्टम को बनाने की अब आवश्यक्ता है कुछ आप बयान सुने उसके बाद आज की परिचर परचाओं से सरकारे नियम बनाती हैं, समाज में जागरुकता होती हैं। जरूरी नहीं कि आप कोई रोज राजनीतिक डिवेट देखें, आप रोज कोई हिंदू-मुसल्मान की डिवेट देखें। इस तरह की डिवेट करने से सिस्टम पर परिसर पड़ता है। वो फिर एक आपके लिए स्टेंडर्ड प्रोसीजंग SPO तयार करते हैं, ताकि आप उन निर्देशों का पालन करें। और समाज में इस तरह की चर्चाएं जाकरुकता फैलाती है। आप जो लोग देख रहे हों, जिम्मेदार नागरिक की भूमिका का निर्वान करें। जिनको लगता पालने की कोशिश करें कि दुनिया के दूसरे मुलकों में सलक की सुरक्च्छा को लेकर क्या है। इंसानों के साथ अगर कुछ समस्या हो जाती है, जाए अस्पताल हो, सारजनी किस्थालों, उन्हें क्या ट्रीटमेंट मिन लचे है। घिगनिटी, हम इस बारे में करेंगे और सिस्टम को बनानी की कोशिश के लिए धरिश्चन शिर्वास्तो भरता